कांग्रेस की न्याय यात्रा का आज मध्य प्रदेश में आखिरी दिन था। अब ये यात्रा 7 मार्च की सुबह 11 बजे रतलाम से राजस्थान में प्रवेश करेगी। Bharat Jodo Nyay Yatra के दौरान बदनावर में बड़ी रैली हुई, जिसमें राहुल के साथ पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी शामिल हुए। तो क्या कहा इस रैली में राहुल ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
Rahul Gandhi की Bharat Jodo Nyay Yatra का आज मध्य प्रदेश में आखिरी दिन था। यात्रा का रात्रि विश्राम सलाना में हुआ। 7 मार्च की सुबह 11 बजे ये राजस्थान में प्रवेश करेगी। इससे पहले राहुल ने धार जिले के बदनावर में जनसभा ली, जिसमें उन्होंने मध्य प्रदेश में आदिवासी युवक के अपमान का मुद्दा उठा दिया। राहुल ने कहा कि बीजेपी कमजोरों का अपमान करती है, यही उसकी विचारधारा है। सिर्फ आदिवासी के साथ नहीं, दलितों के साथ, गरीबों के साथ, जहां भी ये कमजोर लोगों का अपमान कर सकते हैं, ये करते हैं। बीजेपी आदिवासियों को उनका हक कभी नहीं देगी। वो तो इन्हें आदिवासी मानते ही नहीं, बल्कि वनवासी कहते हैं, क्योंकि आदिवासी देश के असली मालिक हैं। अगर वे आपको आदिवासी कहेंगे तो उन्हें आपको जल, जंगल, जमीन देनी पड़ेगी। हम आपको आदिवासी मानते हैं, इसीलिए आपके लिए ट्राइबल बिल लाए, जमीन अधिग्रहण बिल लाए, आपको आपका हक देने का काम दिया। राहुल ने PM Modi को निशाने पर लेते हुए कहा कि मोदी सरकार रोजगार नहीं देती, सारे छोटे बिजनेस को मोदी ने बंद कर दिया। नोटबंदी की, जीएसटी की, इससे छोटे उद्योग धंधे बंद हो गए। पूरा काम 2 से 3 अरबपतियों के लिए हो रहा है। आपकी जमीन, पानी और जंगल वो ले जाते हैं। इसीलिए कांग्रेस की सरकार आने पर पहला काम जाति जनगणना करना है। इससे सब पता चल जाएगा किसके पास कितना धन है, सब सामने आ जाएगा। ये क्रांतिकारी कदम है। हमारी सरकार बनेगी तो हम किसानों को एमएसपी की कानूनी गारंटी देंगे। रैली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि PM Modi की गारंटी थी, हर साल 2 करोड़ नौकरियां दूंगा, सभी के खाते में 15 लाख रुपए डालूंगा, किसानों की आमदनी दुगनी करूंगा, किसानों को एमएसपी दूंगा, लेकिन किया कुछ भी नहीं, क्योंकि मोदी झूठों के सरदार हैं। dblive ki report.